जय हिंद दोस्तों, NCERT science class 10th में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना, कि वस्तु अगर अनंत पर है तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, वस्तु अगर फोकस पर रखी है तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, अगर पास में रखी है दर्पण के तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा। इससे पहले आपको कुछ बेसिक सी चीज़ें हमने बताई थी, उसको एक बार से आपका रिवीजन करवा देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से हमने कुछ चित्र बनाया था, वही सभी हैं। तो यहाँ पर आपका, यहाँ पर अगर समझाएं तो यहाँ पर आपका हो जाता था वक्रता केंद्र। वक्रता केंद्र क्या होता है, आपका जो गोला होता है उसके केंद्र को ही हम उस दर्पण के वक्रता केंद्र कहते हैं। आप जानते होंगे जो आपका यहाँ पर दर्पण होता है, अवत-, गोली दर्पण में अवतल हो या उत्तल, वो एक खोखले गोले के कटे हुए आधे भाग को हम बोल देते हैं और उसमें पॉलिश किधर की जाती है उससे निर्धारित होता है कि वो दर्पण किस प्रकार का है। अगर इस दर्पण में हम पॉलिश इधर कर दें तो वो क्या बन जाएगा, आपका उत्तल दर्पण। लेकिन अगर हम पॉलिश इधर कर दें तो वो आपका अवतल दर्पण बन जाएगा। यानी जिस अवतल हुए भाग में अगर हम पॉलिश कर देते हैं, धंसे हुए भाग में, तो वो आपका अवतल दर्पण बन जाता है। आपको सिंपल से याद भी हो जाएगा, लेकिन बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि अवतल और उत्तल दर्पण क्या होता है। मैं देखा हूँ तो आपको इसीलिए एकदम सिंपल से मैंने बता दिया कि भाई धंसे हुए भाग में पॉलिश कर दें तो आपका अवतल दर्पण हो गया, मतलब अवतल हुए भाग में, और अवतल होगा तो उत्तल हुआ एक भाग होगा, और अगर हम उत्तल हुए भाग में पॉलिश कर दें इस साइड तो आपका बन जाएगा उत्तल दर्पण। या आप कह दें कि भाई इस तरीके से हम पॉलिश करें कि उसके धंसे हुए भाग से प्रकाश का परावर्तन हो तो हम उसको कहेंगे अवतल दर्पण, अगर उ-, उठे हुए भाग से प्रकाश का परावर्तन हो तो हम उसको कहेंगे उत्तल दर-, दर्पण। ठीक है, अब चलिए यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए। ये हमारे पास एक गोला, देखिए हाथ से बनाया हुआ है, अगर ना सही बना हो तो सॉरी, हाथ से मैंने बनाया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपका हो गया केंद्र, मान लीजिए गोले का। अब इसको अगर हम आधा काट दें, यहाँ पर आभासी लाइन में बना दे रहा हूँ इसको, अगर यहाँ से सॉरी केंद्र से नहीं काटा, ठीक है, यहीं पर मान लीजिए केंद्र यहाँ पर पूरा है, तो यहाँ पर अगर हम आधा काट दें तो आपको क्या नज़र आ रहा है, ये गोले में आपका एक धंसा हुआ भाग नजर आ रहा होगा, एक उठा हुआ भाग इसी में है ना। उठे हुए भाग इधर का हो गया और धंसा हुआ भाग इधर, जितना धंसेगा उठना वो उठेगा, ठीक है, ये सर्कल में। अब देखिए यहाँ पर अगर धंसे हुए भाग में पॉलिश करते हैं तो अवतल दर्पण, उठे हुए भाग में पॉलिश करते हैं तो उत्तल दर्पण, ठीक है। इधर अगर हम पॉलिश करते हैं तो ये भी आपका अवतल दर्पण ही रहेगा, अगर इधर कर दें तो ये आपका उत्तल दर्पण बन जाएगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पर आपका हो जाता था वक्रता केंद्र, मैंने बताया था उस खोखले गोले के केंद्र को ही हम वक्रता केंद्र कहते हैं। अगर इस तरीके से हम लाइन यहाँ पर खींच दें तो यहाँ से यहाँ तक की आपकी क्या हो गई, ये त्रिज्या हो गई, ठीक है, और यहाँ पर आपका ध्रुव हो जाता था। इसकी म-, और इसकी मध्य की बीच की दूरी को ध्रुव कहते हैं। उस खोखले गोले के परिधि के मध्य की, ए, दूरी को हम, ए, क्या कहते थे, ध्रुव कहते थे, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं, और यहाँ पर आपका बीच में हो जाता था फोकस, मेन फोकस यानी मुख्य फोकस, ठीक है, यहाँ हो गया आपका। अब यहाँ पर आप वक्रता त्रिज्या समझिए, वक्रता त्रिज्या उस खोखले गोले की त्रिज्या के बराबर होती है। जैसे ये खोखला गोला पूरा मान लीजिए है, अब इसकी त्रिज्या कहाँ से ली जाएगी, यहाँ से और यहाँ तक पूरा तो आपका व्यास हो गया, यहाँ से और यहाँ से और यहाँ तक। लेकिन अगर हम कि-, केवल इसको आधा कर दें, भाई त्रिज्या क्या होती है, त्रिज्या आपकी हो जाती है व्यास बराबर क्या हो जाती थी, टू गुणे आपकी त्रिज्या, है ना, तभी तो त्रिज्या ली जाएगी।
इस तरीके से। या आप लिख सकते हैं कि भाई त्रिज्या क्या होती है, अगर हम त्रिज्या निकालें इस तरीके से त्रिज्या, तो ये आपकी क्या हो जाएगी, व्यास बाई टू हो जाएगी, यानी व्यास का अगर आधा कर दे तो वो आपकी त्रिज्या निकल आएगी। तो यही त्रिज्या आपकी खोखले दर्पण की भी हो जाती है। जो खोखला गोला होता है उसकी त्रिज्या को ही हम वक्रता त्रिज्या कहते हैं। यहाँ से यहाँ तक की दूरी, ठीक है। तो यहाँ से अगर यहाँ तक भी ले लें वो त्रिज्या हो जाएगी, इधर बहुत सारी त्रिज्या इसकी हो सकती हैं गोले की, है ना। तो ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी वक्रता त्रिज्या हो जाती है, और यहाँ से और यहाँ तक की दूरी आपकी फोकस दूरी हो जाती है, यानी मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी को हम फोकस दूरी कहते हैं, वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच की दूरी को हम वक्रता त्रिज्या कहते हैं, या उस खोखले गोले की त्रिज्या को ही हम त्रिज्या, उस दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, उसको किसमें दर्शाया जाता था, तो आर से दर्शाया जाता था। तो यहाँ से देखिए आधी दूरी आपकी फोकस दूरी हो गई और यहाँ तक की वक्रता त्रिज्या, इसीलिए हम लिखते थे आर बराबर टू एफ। क्यों? क्योंकि भाई जो फोकस दूरी होती है वक्रता त्रिज्या के आधी होती है, इसलिए इसको बराबर करने के लिए दो से अगर गुणा कर दे तो वक्रता त्रिज्या के बराबर हो जाएगी। जैसे यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो गई और ये यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की दूरी आधी हुई और इसके बाद यहाँ तक चले तो पूरी हो गई। तो हम दो से गुणा कर दें, अगर यहाँ से फोकस दूरी यहाँ पर रहती है तो आपकी वक्रता त्रिज्या यहाँ से पूरी वक्रता त्रिज्या यहाँ तक की दूरी निकल आएगी, है ना, इसकी आधी होती है। तो बस आपका यही समझना था। अब चलिए देखते हैं कि अवतल दर्पण से प्रतिबिंब किस प्रकार से बनता है। तो आपको इस तरीके से कुछ चार्ट बना लेना है जिससे आपको नोट्स बनाने में आसानी हो। देखिए यहाँ पर हम लिख दिए वस्तु की स्थिति। वस्तु की स्थिति का मतलब है कि भाई दर्पण से वस्तु कितनी दूरी पर रखी हुई है, यानी यू आप कह सकते हैं, ठीक है। आपकी यू, यू हो जाती है आपकी वस्तु की स्थिति और ये आपकी वी हो जाती है, यानी प्रतिबिंब की स्थिति कहाँ पर है, मतलब प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर बनेगा। और ये वस्तु की स्थिति का मतलब है कि भाई वस्तु दर्पण से अनंत दूरी पर है या उसके पास है या उसके एकदम नज़दीक है, ठीक है। इस तरीके से आपकी वस्तु की स्थिति हो जाती है। प्रतिबिंब का आकार का मतलब है कि भाई प्रतिबिंब कितना बड़ा बन रहा है, मतलब आप कह सकते हैं आवर्धन एक प्रकार से उसका, है ना। और इस प्रकार से यहाँ पर हो जाता है प्रतिबिंब की प्रकृति क्या हो जाती है कि भाई प्रतिबिंब उल्टा बनेगा या वास्तविक बनेगा। बस वास्तविक एवं उल्टा और आभासी हो जाता है, तीन प्रकार का प्रतिबिंब बनता है, वास्तविक, उल्टा, आभासी, सीधा, इस चार प्रकार का हो जाता है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर हमने इसको हाथ से बनाया है। अगर प्रतिबिंब आपकी मान लीजिए अनंत दूरी पर हो, अनंत दूरी का मतलब आप जानते हो ना, अब यहाँ पर हम अनंत दूरी के लिए नहीं बनाए तो यहाँ पर बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर मान लीजिए हम एक आपका दर्पण बनाए, अवतल दर्पण, हम क्या सीख रहे हैं, अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना। तो अब मान लीजिए इस तरीके से आपका कुछ यहाँ पर बन जाता है, इस तरीके से आपका ध्रुव हो जाता है। यहाँ पर मान लीजिए वक्रता केंद्र आपकी हो गई और यहाँ पर आपकी फोकस दूरी हो गई, है ना, मुख्य फोकस, सॉरी मुख्य फोकस। और यहाँ से यहाँ तक की बीच की दूरी को हम बोल देते हैं फोकस दूरी, यहाँ से यहाँ तक की हो गई और यहाँ से यहाँ तक की पूरी दूरी बोल देते हैं वक्रता त्रिज्या। देखिए आपको हम बार बार इसलिए बता रहे हैं ताकि आप भूले ना, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिए, हम यहाँ पर पटरी का इस्तेमाल करेंगे। मान लीजिए आपकी वस्तु इस दर्पण के सामने यहाँ पर कहीं पर रखी हुई है, यहाँ पर आपकी रखी हुई है, तो अगर बहुत दूरी पर वस्तु होगी तो भाई बिंदु आकार की हो जाएगी, हम उसको बिंदु मान लेंगे। एक बिंदु का मतलब होता है उसमें ना तो आकार होता है, ना लंबाई होती है, ना चौड़ाई होती है, ना ऊंचाई होती है, ना उसकी दिशा होती है, कुछ भी नहीं होता है, एकदम बिंदु। अब इसको आप क्या बोलेंगे कि इसकी लंबाई क्या है, इसकी चौड़ाई क्या है, कुछ नहीं रहेगा, तो ये आपका बिंदु हो जाता है, यानी पॉइंट इसको बोलते हैं, ठीक है। मान लीजिए पॉइंट ए, इसको बोल लिए, ठीक है। यहाँ से आपका मान लीजिए प्रकाश आ रहा है, कहाँ पर आएगा भाई? आपका दर्पण देखिए हमारा छोटा पड़ गया, यहाँ, यहाँ तक हमारा होना चाहिए एकदम, हम मान लीजिए इसके समांतर लाना है, क्योंकि जो दूर से किरणें आती हैं प्रकाश की वो समांतर ही होती हैं। सूर्य से जो हमारे पास तक किरणें आती हैं जिससे हमारा चेहरा प्रकाशित होता है तो वो समांतर ही होती हैं। तो इस तरीके से आप बना लेना। चलिए हम एक बड़ा सा बना लेते हैं इसको, एक मान लीजिए इतना बड़ा सा बना दिए, ठीक है। और यहाँ से आपका ये हम कर दिए, यहाँ पर ध्रुव हो गया और यहाँ पर वक्रता त्रिज्या और यहाँ पर आपके फोकस, मुख्य फोकस आपका कर दिए। और यहाँ से आप जानते हैं ये फोकस दूरी यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से और यहाँ तक आपकी पूरी वक्रता त्रिज्या, यहाँ से यहाँ तक की दूरी पूरी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मान लीजिए प्रतिबिंब कहाँ पर रखा है, अनंत दूरी पर रखा है। कहाँ पर रखा है? अनंत दूरी पर रखा हुआ है। तो ये बिंदु आकार का हम मान सकते हैं क्योंकि प्रतिबिंब बहुत दूरी है तो बिंदु ही होता है। जैसे हमारा सूर्य का कर लें, सूर्य से भाई प्रकाश दर्पण पड़ रहा है तो हम सूर्य को एकदम बिंदु मान लेंगे। क्यों? क्योंकि सूर्य बहुत दूरी है, बहुत दूरी हमसे, है ना। अब चलिए देखते हैं यहाँ पर मान लीजिए जो समांतर किरणें ही होती हैं दर्पण को समांतर ही पड़ेंगी अगर जो अनंत दूरी से किरणें आएंगी। तो आपकी वस्तु की भाई यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर आप लिख लेंगे पहला। चलिए देखते हैं। तो इस तरीके से हमने खाना काट दिया है कि भाई वस्तु की स्थिति क्या हो जाएगी, हमने मान लिया अनंत पर, है ना। वस्तु हमने अनंत पर रख दिया, अनंत पर। अनंत का मतलब इन्फिनिट, मतलब जिसका कोई अंत ही नहीं है, बहुत दूरी पर है, उसको मालूम ही नहीं है, ठीक है। अब वस्तु अनंत पर रहेगी तो भाई प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, ये हमको देखना है। अब देखिए यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर देखिए अगर अनंत पर प्रतिबिंब है, हम इसके अगर समांतर किरणें ले जाएं दर्पण के, तो आप जानते होंगे अगर हम प्रकाश की किरणें समांतर ले जाते हैं तो प्रकाश के परावर्तन का नियम जो होता था, इस तरीके से हमने खींच दिया, ठीक है। ये देखिए आपका हो गया समांतर किरणें यहाँ पर पड़ी, टकराने के बाद आप जानते होंगे मुख्य फोकस से होकर जाती हैं, ठीक है, दर्पण के मुख्य फोकस से होकर जाती, कोई भी दर्पण हो, वो उत्तल हो या अवतल, इस तरीके से आपकी किरणें चली गई, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर आपकी किरण आ गई, ठीक है, इस तरीके से आपकी निकल गई और इधर आपकी जा रही थी। अब प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा ये हमको देखना है। तो अब आपका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा आप देख लीजिए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका हो गया पूरा, यहाँ पर से किरणें गई, बहुत सारी किरणें हैं और यहाँ पर निकल गई। अब प्रतिबिंब कैसे देखा जाता है आप देखिए, हम यहाँ पर एक वक्रता केंद्र जो होता है प्रतिबिंब से यहाँ पर एक लाइन खींच देते हैं दर्पण के सीधा एकदम, तो जहाँ पर कटान बिंदु होता है उसी को हम बोल देते हैं कि भाई प्रतिबिंब यहाँ पर आपका बन गया। तो इस तरीके से हम एक मतलब नाप कर देखिए आप बनाएंगे तो बहुत आसान तरीके से बन जाएगा। इस तरीके से एक आभासी लाइन खींच देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। अब देखिए प्रतिबिंब कहाँ पर बना, यहाँ पर आपका कटान बिंदु, मतलब प्रतिबिंब यहाँ पर आपका बन गया। अब देखिए ये फोकस से हल्का पास है, इसके बीच में बन सकता है, लेकिन अगर बहुत दूरी पर होगा तो प्रतिबिंब आपका फोकस पर ही बनेगा। जैसे कि अगर हम एक छोटा सा दर्पण बनाएं, इतना छोटा सा दर्पण बना लिए और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर इसका मान लीजिए केंद्र है पी, हम देखिए मान लेते हैं अगर नाप कर बनाएंगे तब जाकर प्रतिबिंब बहुत अच्छे से बनता है। अब देखिए मान लीजिए इन्फिनिट पर यहाँ पर था आपका वस्तु, यहाँ से आपका प्रकाश गया, ठीक है, यहाँ पर था, यहाँ से आपका हमारा प्रकाश गया, किरणें गई प्रकाश की, प्रकाश की किरणें जो होती हैं बहुत सारी किरणें हो जाती हैं, उसको प्रकाश पुंज बोल देते हैं, प्रकाश की किरणों का पुंज प्रकाश पुंज हो गया।
तो यहाँ से आपका इस तरीके से कटान बिंदु हो जाएगा, है ना, यहाँ से आपका कट जाएगा इस तरीके से, कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा भाई, तो इस तरीके से हम सीधा खींच देंगे, है ना, यहाँ से देखिए हम यहाँ से सीधा खींचते हैं लाइन इस तरीके से, आपकी यहाँ से जो किरणें जाएंगी वो टकरा कर वापस लौट आएंगी इसी तरह, ठीक है, इस तरीके से। अब देखिए प्रतिबिंब कहाँ पर बना, इसके जस्ट सीधा, मतलब आपका प्रतिबिंब बनेगा फोकस के पास, ठीक है। इसमें भी देख सकते हैं कि थोड़ा बस नापने में दिक्कत हो गई थी, तो देखिए फोकस के बीच में ही कहीं पर बन रहा है। अगर इसको ले लें यहाँ से एक आभासी लाइन खींच दे तो लगभग फोकस के बीच बन रहा है। तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे भाई कि प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है, कि भाई फोकस पर बनता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे फोकस पर। कहाँ पर प्रतिबिंब की स्थिति है, फोकस पर, है ना, फोकस, मुख्य फोकस आप बोल सकते हैं या फोकस एफ पर, ठीक है, मुख्य फोकस भी बोल सकते हैं इसको, क्या बोलते हैं, मुख्य फोकस पर, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस पर, दर्पण के मुख्य फोकस पर बनता है, ठीक है, प्रतिबिंब आपका एफ पर बन जाता है। अब देखिए आगे क्या है भाई, प्रतिबिंब किस प्रकार का रहेगा, प्रतिबिंब का आकार क्या होगा। तो प्रतिबिंब भाई एकदम अत्यधिक छोटा हो जाएगा भाई, जो दूर से किरणें आएंगी वो छोटा सा सूर्य दिखाई दे रहा है और लड़ने के बाद एकदम छोटा सा बन जाता है। आप बाल्टी में यार सूर्य को देख रहे होंगे तो पूरा सूर्य दिखाई देता है, लेकिन वो बाल्टी में भाई बिंदु आकार का मान सकते हैं ना, सूर्य तो देखते हैं कितना बड़ा है, बहुत बड़ा सूर्य है, हमारे पृथ्वी से बहुत बड़ा, और उसको हम बाल्टी में देख पाते हैं तो आपका बिंदु आकार का ही हो गया, उसका कोई आकार ही नहीं है, एकदम बिंदु आकार है भाई, उसको गिनी, उसके माध्यम से हम देख ही नहीं सकते कितना लंबा है कितना छोटा है। तो यहाँ पर आपका प्रतिबिंब क्या हो जाएगा भाई, बिंदु आकार का हो जाएगा, अत्यधिक छोटा आप लिख सकते हैं, अत्यधिक छोटा, ठीक है, या सॉरी छोटा या आपका बिंदु आकार का, देखिए जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ, बिंदु आकार, ठीक है, आकार का। इस तरीके से आप अगर देखिए नोट्स बनाना है तो इसी तरीके से बनाइए, या आप लिख सकते हैं अत्यधिक छोटा या अत्यधिक छोटा, मतलब एकदम छोटा, ठीक है, एकदम पॉइंट के आकार का। अब इसका वास्तविक एवं उल्टा से कोई अर्थ ही नहीं होता है एक प्रकार से, लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें लिख सकते हैं ज़्यादातर प्रतिबिंब बनता है वास्तविक एवं उल्टा, ठीक है, तो वास्तविक सॉरी वास्तविक एवं उल्टा, तो आपका प्रतिबिंब क्या बन गया, वास्तविक और उल्टा बनता है, ठीक है। वास्तविक अगर उल्टा बनेगा प्रतिबिंब तो वो वास्तविक बनेगा ही, और वास्तविक बनेगा तो वो उल्टा रहेगा ही, ठीक है, ये देख लेना गोली दर्पण में यही होता है। अब देखिए यहाँ पर प्रतिबिंब की स्थिति ये हो गई। अगर हम प्रतिबिंब को मान ले वक्रता केंद्र सी से दूर थोड़ा सा, अगर वक्रता केंद्र जो होती है उससे थोड़ा सा दूर प्रतिबिंब कहीं पर, यहाँ पर अगर हम मान लें, ठीक है, यहाँ पर मान लेते हैं कि भाई वक्रता केंद्र से थोड़ा सा दूर अगर प्रतिबिंब है, मान लीजिए यहाँ पर आपका प्रतिबिंब है, वक्रता केंद्र यहाँ पर है, उसकी लाइन कहाँ पर आ रही है, यहाँ पर, तो यहाँ पर हम प्रतिबिंब रख दिए, ठीक है, यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर प्रतिबिंब क्या बनेगा, चलिए देख लेते हैं पहले। यहाँ से आपका प्रतिबिंब इस तरीके से जाएगा, मान लीजिए समांतर किरणें भाई रहेंगी इसमें भी, ठीक है, समांतर किरणें सभी में आपको लगभग दर्शा देना है। तो आपका इस तरीके से मान लीजिए किरणें गई यहाँ पर, यहाँ पर आपकी टकराई किरणें, ठीक है, इस तरीके से गई और आपकी मुख्य फोकस से होकर इस तरीके से गुजर जाएंगी। मुख्य फोकस से होकर हमने गुजार दी किरणों को, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका प्रतिबिंब क्या बनेगा। तो यहाँ से हम एक आभासी लाइन खींच देंगे, इस इससे यहाँ से ये जो प्रतिबिंब आपका मान लीजिए ए था और यहाँ से यहाँ तक की प्रतिबिंब की दूरी क्या थी बी, मतलब प्रतिबिंब इतना ऊंचा मान लीजिए एच, ये आपकी ऊंचाई प्रतिबिंब की हो गई, आप इसको आवर्धन बोल सकते हैं। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी कहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा, इस तरीके से एक लाइन खींच देंगे तो आपका प्रतिबिंब कहाँ पर बन रहा है भाई, यहाँ पर बन रहा है। तो कहाँ पर आपका प्रतिबिंब बनेगा, फोकस तथा केंद्र के बीच कहीं पर बनेगा, ये हमें बता रहा है। ये नहीं बता रहा है कि यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर, इसके और इसके बीच कहीं पर भी बन सकता है। अगर यहाँ से आप एक सीधी लाइन खींच लें यहाँ से, ठीक है, यहाँ से, तो आप देख सकते हैं प्रतिबिंब यहाँ पर वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच पर कहीं पर बन रहा है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, चलिए लिख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई अगर प्रतिबिंब को हम वक्रता केंद्र सी से थोड़ा सा दूर रख दें, ठीक है, तो कहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा आपका, फोकस तथा सी के बीच, मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच पर कहीं बनेगा। अभी हमने आपको दिखाया, यहाँ पर देखिए मुख्य फोकस यहाँ पर है और वक्रता केंद्र आपका यहाँ पर है और उससे थोड़ा सा दूर हमने प्रतिबिंब रख दिया। तो कहाँ पर प्रतिबिंब बना भाई, तो भाई वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में ही तो बना। अगर हम यहाँ से एक रेखा गुजारें तो आपका प्रतिबिंब कहाँ पर बन जाएगा, इस तरीके से आपका प्रतिबिंब कहाँ, यहीं यहाँ पर कहीं पर बन जाएगा, है ना, यहाँ पर या यहाँ पर इसके बीच में ही बन रहा है। देखिए जब नाप कर बनाते हैं तो एकदम फिट बनता है। अब इस तरीके से चलिए एक और ले लेते हैं भाई, वक्रता केंद्र के पास अगर रख दें प्रतिबिंब, चलिए थोड़ा सा दूर रखते हैं तो ठीक रहेगा, ठीक है। हम प्रतिबिंब यहाँ पर थोड़ा सा दूर रखते हैं, इधर आपका प्रतिबिंब हो जाएगा। इस तरीके से आपका मान लीजिए प्रतिबिंब यहाँ पर आपका रख गया, ठीक है। अब यहाँ पर इस प्रतिबिंब को हम ए मान लेते हैं और यहाँ तक गया, यहाँ से टकराया। अब कहाँ पर से जाएगी भाई किरण आपकी, मुख्य फोकस से समांतर आने वाली किरणें हमने पहले ही आपको बता दिया, तो आपकी मुख्य फोकस से समांतर इस तरीके से किरणें निकल गई, ठीक है। अब देखिए प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, ध्यान से समझना, प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा। आप देखिए, देखिए यहाँ से आप एक लाइन गुजारेंगे भाई, देखिए वक्रता केंद्र से ही हम एक सीधी लाइन खींच देते हैं, एकदम आभासी लाइन इस तरीके से। मान लीजिए इसमें से सीधी खींचे तब हमें पता चलता है कि प्रतिबिंब इस तरीके से कहीं यहाँ पर बन जाएगा। तो ये क्या दर्शा रहा है कि भाई अगर हम प्रतिबिंब को वक्रता केंद्र के पास ले जाएं तो प्रतिबिंब और वक्रता केंद्र के पास आता जाता है, है ना, एकदम पास। जैसे अगर आप इसमें देखें, बहुत सारा आपको समझाएंगे, इसमें देखें एक प्रतिबिंब हम वक्रता केंद्र के पास चलिए रख देते हैं, एकदम एकदम वक्रता केंद्र के यहाँ पर रख देते हैं, ठीक है, एकदम पास में यहाँ पर मान लीजिए ये रख दिए, आपका क्या हो गया, मान लीजिए बी आपका प्रतिबिंब हो गया। यहाँ से आपकी किरण गई, सिंपल सी बात है, और आपके मुख्य फोकस से होकर गुजरेगी इस तरीके से, ठीक है। आपको एग्जाम में याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आपको आसानी से याद रहेगा एकदम। आप देखिए प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, अगर हम वक्रता केंद्र पर रख दें तो यहाँ से एक लाइन हम जानते हैं आपकी खींच देते हैं इस तरीके से, तो आपका प्रतिबिंब यहाँ पर बन गया। आपका मान लीजिए बी है तो आपका बी डैश आपका प्रतिबिंब हो जाएगा ये। तो क्या आपको दिख रहा है, यहाँ पर बन गया। या आप यहाँ से फोकस से भी एक लाइन खींच सकते हैं इस तरीके से आभासी लाइन। देखिए नाप कर बनाएंगे तो आपका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, इस तरीके से कहीं यहाँ पर बन जाएगा। तो ये आपका मतलब कहीं पर भी बन सकता है, वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच कहीं पर भी प्रतिबिंब आपका बन सकता है। और वो प्रतिबिंब रहेगा आपका एकदम छोटा सा रहेगा, ठीक है। जो वस्तु रहेगी वो बहुत बड़ी रहेगी, लेकिन जो प्रतिबिंब बनेगा वो बहुत छोटा सा, एकदम मतलब वस्तु की अपेक्षा छोटा रहेगा। उसका मतलब है आवर्धन से ज्ञात करेंगे वो सूत्र लगा के, ठीक है। तो यहाँ पर आपका प्रतिबिंब एकदम यहाँ पर बन गया। और प्रतिबिंब का आकार क्या होगा भाई, वास्तविक एवं उल्टा बनेगा। वास्तविक का मतलब है कि जब अगर वास्तविक का मतलब है कि वास्तव में वो रेखा देखिए प्रतिबिंब को काट रही है, वास्तव में वो रेखा जो समांतर आ रही है वो वास्तव में मिल रही है, इसलिए हम इसको वास्तविक बोलते हैं। लेकिन अगर उत्तल दर्पण में यही को लेते तो इसी तरह बनता, लेकिन वो वास्तविक नहीं बल्कि उल्टा बनता और प्रतिबिंब फिर सीधा हो जाता। मैंने आपको पहले ही बता दिया। अब चलिए आगे देख लेते हैं कि भाई प्रतिबिंब आपका अगर तीसरा आपका क्या पॉइंट हो जाता है कि तीसरा आपका अगर प्रतिबिंब वक्रता केंद्र के पास रख दें तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई अगर प्रतिबिंब वक्रता केंद्र सी पर रहेगा तो प्रतिबिंब वक्रता केंद्र सी पर ही बनेगा और उसका आकार एकदम समान होगा। क्यों होगा, आइए हम आपको दिखा देते हैं। देखिए इस तरीके से हम कुछ ये मान लीजिए आपका ये दर्पण है, कौन सा अवतल दर्पण समझ लीजिए। देखिए मैंने पालिश इधर की है मान लीजिए, ठीक है, अवतल दर्पण से प्रतिबिंब का बनना ही हम आपको बता रहे हैं, देख सकते हैं यहाँ पर। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर कि क्या होता है। यहाँ पर मान लीजिए प्रतिबिंब कहाँ पर रखा है, सी पर रखा है। यहाँ पर हमने इतना बड़ा प्रतिबिंब मान लीजिए रख दिया, यहाँ पर रख दिए, ठीक है, प्रतिबिंब आपका यहाँ पर हो गया। अब क्या होगा कि अगर हम इसके समांतर किरणें गुजारेंगे तो आपकी सॉरी यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर रखा है प्रतिबिंब, क्योंकि दर्पण हमारा छोटा पड़ जा रहा है, छोटा बनाए हैं। अब देखिए इस तरीके से हमने समांतर गुजारा किरणें। अब अगर आप नाप कर बनाएंगे, बिल्कुल मैं जल्दी जल्दी अभी बता रहा हूँ इसलिए थोड़ा इधर उधर हो सकता है ना। इस तरीके से हमने गुजार दिया। अब प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा भाई, आप बताइए प्रतिबिंब एकदम कहाँ पर बनेगा। यहाँ से आपकी एक किरण जाएगी, फोकस से होते हुए इस तरीके से गुजारेंगे, है ना, और यहाँ से आपका प्रतिबिंब इस तरीके से कुछ हो जाएगा। यहाँ से खींच दिए तो प्रतिबिंब कहाँ पर रहेगा, प्रतिबिंब का आकार यहाँ से ज्ञात किया जाता है। जब हम अगर हम किरण को किरण को फोकस से होकर गुजार देते हैं, ये फोकस से होकर गुजार देते हैं तो प्रतिबिंब की स्थिति तो ज्ञात नहीं होती, उसमें से आकार ज्ञात हो जाता है कि प्रतिबिंब आखिर कितनी दूरी पर, यानी प्रतिबिंब की लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, सब कुछ यहाँ पर पता चल जाता है। देखिए प्रतिबिंब एकदम ये जो रेखा है, ये मान लीजिए उसकी ऊंचाई अगर दो मीटर है, ठीक है, इसकी ऊंचाई, तो ये रेखा की ऊंचाई भी दो मीटर ही होगी, ठीक है। इस तरीके से आपका ये हो जाता है। तो आवर्धन क्या हो जाएगा भाई, प्रतिबिंब की ऊंचाई एवं इसकी ऊंचाई, मतलब प्रतिबिंब सॉरी वस्तु की ऊंचाई एवं प्रतिबिंब की ऊंचाई के अनुपात को हम रेखीय आवर्धन बोल देते हैं। आवर्धन को यम से दर्शाया जाता है, वो बाद में हम बताएंगे। अब यहाँ से एक लाइन खींचेंगे तो इसमें से हमारी प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात होती है, ठीक है। इस तरीके से प्रतिबिंब आपका कहाँ पर बना, प्रतिबिंब तो यहाँ पर बना, लेकिन प्रतिबिंब की ऊंचाई कितनी है उतनी ही, देख सकते हैं ये रेखा जितनी बराबर है लगभग उतनी ही रेखा है। नाप कर बनाएंगे तो हो जाएगी, रेखा थोड़ा तिरछी हो गई थी, ठीक है। इस तरीके से आपका ज्ञात हो जाता है। चलिए एक और दिखा देते हैं आपको, एग्जाम्पल के ऊपर एग्जाम्पल देंगे। इधर अब लेते हैं, एक हमने दर्पण बनाया इस तरीके से बड़ा सा आपकी बार, ठीक है। इस तरीके से हमने एक रेखा खींच दी, मान लीजिए यहाँ पर आपका पी, यहाँ पर सी और यहाँ पर एफ हो गया। हम मान लेते हैं, देखिए अभी नापे ओपे नहीं है।
अब यहाँ पर प्रतिबिंब क्या बोल रहा है कि भाई प्रतिबिंब यहाँ पर रखा है कहीं पर, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए ए और बी प्रतिबिंब की ऊंचाई है, ठीक है। यहाँ से हमने एक किरण गुजारी, देखिए आपको याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप आसानी से इस तरीके से किरण गुजार देंगे आप। और यह पर ध्यान रखना है कि आप जो समांतर किरणें होंगी मुख्य फोकस से होकर गुजरेंगी, यहाँ से होकर मुख्य फोकस मान लीजिए यहाँ पर है, इस तरीके से होकर गुजर गई, ठीक, इस तरीके से हमारी किरण पूरी चली गई। अब देखिए प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, प्रतिबिंब आपका कहाँ पर बनेगा लगभग, ठीक है, मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये हमने एक रेखा खींच दी, यहाँ से वक्रता जो यहाँ पर होती है वक्रता केंद्र, वहाँ से हम एक रेखा सीधी खींच देते हैं, ठीक है। जिधर की ओर आपका प्रतिबिंब होता है उससे एक एकदम समांतर रेखा इस तरह खींचेंगे तो यहाँ तक आएगी। तो प्रतिबिंब तो आपका यहाँ पर बन रहा है, कहाँ पर बन रहा है भाई, वक्रता केंद्र पर। लेकिन अगर हम इसकी ऊंचाई ज्ञात करना चाहते हैं तो हमको एक रेखा यहाँ से खींचनी पड़ेगी मुख्य फोकस से होकर, इस तरीके से मुख्य फोकस से होकर अगर एक रेखा हम खींच दें इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से। तो अब यहाँ पर आप देखिए प्रतिबिंब कहाँ पर बन रहा है भाई, वक-, इस यहाँ पर बन रहा है प्रतिबिंब, सॉरी प्रतिबिंब तो यहाँ पर बन रहा है, लेकिन इसकी ऊंचाई कितनी हो जाएगी, ए डैश मान लीजिए और बी डैश, यहाँ से यहाँ तक किसकी ऊंचाई हो गई। तो ये रेखा, ये रेखा आप देख सकते हैं एकदम बराबर है, तो मतलब प्रतिबिंब का आकार एकदम बराबर हो जाएगा। तो यह इसीलिए लिखा गया कि वक्रता केंद्र पर अगर हम वस्तु को रख दें वक्रता केंद्र पर, तो क्या हो जाएगा भाई, वक्रता केंद्र सी पर प्रतिबिंब भी बन जाएगा, वक्रता केंद्र सी पर यहाँ पर प्रतिबिंब भी बन रहा है, आप देख सकते हैं। इस कटान बिंदु को आपको नहीं लेना है, क्योंकि ये आपकी जो हमने लाइन खींची है ये आपकी क्या दर्शाती है, ये आपकी प्रतिबिंब की ऊंचाई को दर्शाती है, जो फोकस से लाइन गुजारा जाता है एकदम सीधी फिर समांतर हो जाए, है ना। लेकिन अगर हम वक्रता केंद्र से जो रेखा गुजारेंगे वो आपकी प्रतिबिंब की स्थिति बताती है कि प्रतिबिंब कितनी दूरी पर बनेगा। वीडियो लंबी हो रही है लेकिन मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाने की कोशिश की है। तो ये आपका हो गया, इसलिए प्रतिबिंब समान आकार का बन जाएगा। आप देख सकते हैं प्रतिबिंब यहाँ से यहाँ तक की जो प्रतिबिंब इतना बड़ा है, मान लीजिए दो मीटर, तो इधर भी दो मीटर ही रहेगा, मतलब समान आकार का हो गया। और यहाँ पर वास्तविक एवं उल्टा हम बनेगा प्रतिबिंब, ठीक है। अब चलिए एक चौथा देख लेते हैं कि भाई अगर प्रतिबिंब आपकी फोकस तथा सी के बीच में कहीं पर हो। चलिए अभी हम आपको दिखा देते हैं। मान लीजिए एक हमारा ये फिर से दर्पण ले लिए, ठीक है, एक दर्पण हम ये बना दिए। अब यहाँ पर एक लाइन खींचे पी, और यहाँ पर आपकी हो गई कौन सी लाइन, यहाँ पर सॉरी यहाँ पर एफ हो जाएगी। मान लीजिए हम मान रहे हैं, अभी नाप कर बनाना पड़ता है कितनी दूरी पर है वो अभी हम मान रहे हैं कि जल्दी से बना दें, आपको समझा दें। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या बोला है कि भाई प्रतिबिंब अगर फोकस तथा सी के बीच पर कहीं पर हो, मुख्य फोकस आपकी ये हो जाती है या फोकस और ये सी मतलब वक्रता केंद्र है ना, इसके बीच में कहीं पर हो। मान लीजिए प्रतिबिंब इसके बीच में यहाँ पर कहीं पर हमने ले ली ए बी, आपकी प्रतिबिंब हो गई, इतनी बड़ी आपकी प्रतिबिंब है किरण, यहाँ से आपके प्रतिबिंब हो गई हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ से मान लीजिए हमारा ये मान लीजिए सर है, हम यहाँ पर खड़े हैं इस, इस रेखा पर, यहाँ पर हमारा सर है, यहाँ पर पैर है, यहाँ से जो किरण जाएगी वो इसके समांतर जाएगी, आप जानते होंगे है ना, समांतर हम यहाँ पर खींचेंगे एकदम सॉरी समांतर ना खींचे तो उसके लिए माफ़ करना। इस तरीके से समांतर हम किरण खींच देंगे। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ से आपकी किरण गुजरेगी, मुख्य फोकस से आपकी इस तरीके से गुजरेगी, आप जानते होंगे। अब क्या क्या होगा, प्रतिबिंब की हमको स्थिति ज्ञात करनी है, तो प्रतिबिंब हमको क्या ज्ञात होगा भाई कि यहाँ से और यहाँ से हम एक लाइन खींच देंगे तो हमारी प्रतिबिंब लगभग वहीं पर उसके बीच में ही बनेगा। अगर बीच में रहेगा तो बीच में ही बनेगा, मतलब कि अगर वक्रता केंद्र सी से थोड़ा सा हमारा प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, दूर बन जाएगा। कैसे बनेगा भाई, देखिए ये जो प्रतिबिंब है ये आपकी हो गई और यहाँ से आप एक लाइन खींच देंगे इस तरीके से, है ना, तभी तो प्रतिबिंब की स्थिति हमको ज्ञात होगी। और यहाँ से एक लाइन खींचेंगे तो प्रतिबिंब के हमको आकार ज्ञात हो जाएगा, कितना बड़ा बनेगा कितना छोटा बनेगा वो हमको ज्ञात हो जाएगा। इस तरीके से ये लाइन हमने खींची और यहाँ से हमने एक समांतर लाइन खींच दी, तो प्रतिबिंब का आकार देखिए यहाँ पर प्रतिबिंब का आकार एकदम लगभग समान साइज का ही है, लगभग समान है, ठीक है। प्रतिबिंब का आकार थोड़ा सा मुझे लग रहा है बड़ा दिख रहा है ना, देखने से पता चल रहा है। अब देखिए यहाँ पर तो आपका प्रतिबिंब का आकार हो गया, ये आपका मान लीजिए ए डैश और ये बी डैश था, सॉरी ए और बी था, तो आपका ये हो जाएगा ए डैश और बी डैश आपका प्रतिबिंब का आकार हो जाएगा, उतना ही बड़ा लगभग बन जाएगा, समान आकार का लगभग, ठीक है, हल्का सा बड़ा हो जा सकता है, हल्का सा विवर्धित हल्का सा बड़ा हो सकता है। देखिए बड़ा दिख ही रहा है, ये ये लाइन छोटी हल्का दिख रही है, ये लाइन हल्की बड़ा, ये थोड़ा ये टेढ़ी हो गई है। अब देखिए ये कहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा, यहाँ से देखिए एक रेखा जाएगी, यहाँ से ये वक्रता केंद्र से होकर हम गुजारेंगे, ठीक है, एक रेखा सीधी रेखा इस तरीके से गुजारेंगे। देखिए जहाँ पर कटेगा वहीं पर प्रतिबिंब आपका बनेगा, तो ये यहाँ पर मान लीजिए कटेगा लगभग, यहाँ पर आपका कटान बिंदु है, तो यहाँ पर आपका प्रतिबिंब बनेगा, मतलब कि वक्रता केंद्र से दूर पर प्रतिबिंब बनेगा। अगर हम वस्तु को वक्रता केंद्र तथा फोकस के बीच में कहीं पर रख दें और प्रतिबिंब का आकार क्या होगा भाई, बड़ा होगा, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई हमारा प्रतिबिंब जो हुआ एफ तथा सी के बीच में कहीं पर आपका प्रतिबिंब था, वस्तु की स्थिति थी, और प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, सी के दूर। देखिए यहाँ पर मैंने आपको अभी बताया कि भाई सी से दूर बनेगा, ये यहाँ पर वक्रता केंद्र है, देखिए कितनी दूरी पर बन रहा है, लगभग इतनी दूरी पर। वस्तु जितना पास होता चला जाएगा, अगर मान लीजिए ये ये और पास आएगी, ठीक है, यहाँ से टकराएगी तो ये रेखा आपकी क्या हो जाएगी, यहाँ से मान लीजिए किरण टकरा रही है तो ये रेखा आपकी इस तरीके से कुछ बनेगी, तो प्रतिबिंब और पास होता जाएगा, जब जब पास होता जाएगा, तो मतलब आप कल्पना कर सकते हैं बस, ठीक है, इस तरीके से। अब देखिए मान लीजिए उसके पैर से किरणें हमारी निकल रही हैं, यहाँ पर हमारा पैर है भाई, सर है, पैर है, यहाँ पर से हमारी किरणें समांतर जाएंगी, यहीं पर हम बिगाड़ देते हैं इसको, यहाँ पर गया मान लीजिए, ध्यान देना कहीं, ठीक है, यहाँ पर से आपकी किरणें इस तरीके से गई हमारी ये वाली पैर वाली। अब ये वाली कहाँ पर बनेगी, देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ उल्टा क्यों बनता है प्रतिबिंब। इस तरीके से आपकी कुछ इधर को किरणें जाएंगी, है ना, इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पर आपका प्रतिबिंब बन रहा है, कहाँ पर बनेगा भाई प्रतिबिंब, तो यहीं पर बनेगा इतनी ही दूरी पर, लेकिन देखिए क्या बन रहा है, हल्का गोल टाइप में यहाँ से हो जाएगा इस तरीके से, अब देखिए यहाँ से एक रेखा आपकी वक्रता केंद्र से खींच देंगे, यहाँ पर आपका प्रतिबिंब बना, मतलब हमारा यहाँ पर सर था लेकिन पैर हमारा यहाँ पर पहुँच गया, तो भाई प्रतिबिंब हल्का गोल बन जाएगा, इसीलिए यहाँ पर बोला गया है क्या बनेगा, विवर्धित बनेगा। विवर्धित का मतलब ही है कि वो विवर्धित हो जाएगा पूरा, यहाँ से यहाँ तक लगभग हमारा सर यहाँ रहेगा और पैर, सॉरी हमारा हाँ सर यहाँ पर रहेगा और पैर यहाँ पर पहुँच जाएगा, मतलब हम गोल हो जाएंगे, इस तरीके से मुड़ जाएंगे, इसमें दिखेंगे आप देखना कभी दर्पण में इसी तरह आप दिखेंगे, मतलब मुड़ जाएंगे, गोल बन जाएंगे आप। ये आपका हो गया, मतलब आप अगर ध्यान देते हैं ना यार तो आपको एकदम साइंस एकदम मज़ा लगेगा। अब चलिए देखते हैं ये कितनी दूरी पर बनेगा। तो यहाँ से एक लाइन खींचे और ये आपके इस तरीके से आएगी लाइन, इस तरीके से एक लाइन आ गई तो इतनी दूरी पर बना। भाई देखिए इतना छोटा हमने रखा था इसको, वस्तु यहाँ पर रखा वस्तु इतनी छोटी थी, लेकिन प्रतिबिंब अगर देखें तो कहाँ पर टकरा कर बन रहा है, तो भाई प्रतिबिंब यहाँ पर वस्तु रखे, यहाँ से एक लाइन खींच देंगे फोकस दूरी पर, इस तरीके से फोकस के बीच से इस तरीके से एक लाइन गुजार देंगे और यहाँ से आपकी एक समांतर रेखा खींच देंगे, तो प्रतिबिंब आपका कितना इतना ही छोटा लगभग हुआ, हल्का सा बड़ा बनता है, देख सकते हैं हल्का सा बड़ा, ठीक है, विवर्धित बनेगा, मतलब गोलाई बन जाएगी उसकी। यहाँ से हमारा सर रहेगा और यहाँ पर हमारा इस तरीके से पैर जाएगा, तो कितना मतलब गोला टाइप में प्रतिबिंब बन रहा है। अब चलिए देखते हैं अगला क्या होता है टॉपिक। देखिए फोकस तथा सी के बीच में अगर वस्तु रहेगी, ठीक है, तो प्रतिबिंब आपका सी से दूर बनेगा। ये देखिए जैसे यहाँ पर बन रहा है, यहाँ पर बना प्रतिबिंब आपका, जहाँ पर कटान बिंदु रहेगा। आगे क्या है, बड़ा और विवर्धित बनेगा। विवर्धित का मतलब ही है आपका ये पूरा विवर्धित हो गया, आपका गोला टाइप में बन गया। और क्या होगा, वास्तविक और उल्टा रहेगा प्रतिबिंब। इसमें एक कंडीशन होती है जिसमें आपका प्रतिबिंब उल्टा नहीं होता बल्कि सीधा बन जाता है और आभासी बन जाता है। चलिए उसको देखते हैं पांचवा पॉइंट। पांचवा पॉइंट क्या होता है कि भाई दर्पण के ध्रुव पी तथा फोकस के बीच पर कहीं पर वस्तु हो, पांचवा पॉइंट आपका मान लीजिए, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगर, तो यहाँ पर आपका पांचवा पॉइंट क्या हो जाता है कि भाई अगर वस्तु दर्पण के ध्रुव तथा फोकस के बीच पर कहीं पर रहे। चलिए हम देखते हैं दर्पण के ध्रुव और फोकस के बीच, ये हम एक दर्पण खींचे, यहाँ पर हमारा हो जाएगा क्या, वक्रता केंद्र, यहाँ पर हमारा मान लीजिए फोकस दूरी हो गई। नाप कर बनाएंगे अगर इसकी इसकी दूरी बराबर, इसकी दूरी बराबर तो एकदम बढ़िया आता है। अब नाप कर हम नहीं बना रहे हैं, उसकी बात अलग है। अब देखिए यहाँ पर मान लीजिए हो गया। अब क्या बोला है भाई, फोकस, ठीक है, और ध्रुव पी के बीच पर कहीं पर वस्तु, अगर मान लीजिए हम वस्तु यहाँ पर ले लें, कहीं पर भी ले सकते हैं, इस तरीके से ले लें, यहाँ पर ले लेते हैं, ठीक है। चलिए मान लीजिए हमारी वस्तु बड़ी से थोड़ा लेते हैं ताकि अच्छा लगे देखने में, इस तरीके से ले लेते हैं। यहाँ पर हमारी वस्तु यहाँ से यहाँ तक की है, ए मान लीजिए यहाँ मान लेते हैं, बी इधर मान लेते हैं, कहीं पर भी मान सकते हैं उसकी मानने वाली। अब यहाँ से एक किरण जाएगी, चलिए नीला पेन का इस्तेमाल कर लेते हैं, एक किरण गई, ठीक है, इधर के लिए गई और इधर से एक गुजरेगी, है ना, आप जानते होंगे इधर से यहाँ, लेकिन ये आभासी गुजरेगी, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा, नहीं आप वास्तविक ही बना देंगे इस तरीके से, सॉरी ये इस तरीके से आपकी हो गई। लेकिन प्रतिबिंब जानते हो कहाँ पर बनेगा? प्रतिबिंब आपका कहीं इधर बनेगा, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इधर कहीं पर इस तरीके से आपका प्रतिबिंब बनेगा, इस तरीके से इधर कहीं पर बनेगा। क्या होगा? आभासी और सीधा प्रतिबिंब। अब ये वक्रता केंद्र है आपकी, इधर भी इसमें वक्रता केंद्र अगर खींच सकते हैं, है ना, तो इधर आपकी वक्रता केंद्र इधर हो जाएगी, इधर भाई वक्रता केंद्र इधर सी हो गई, यहाँ पर आपकी क्या हो जाएगी, पी ही है, यहाँ पर आपका एफ हो जाएगा। अब देखिए दोनों तरफ खींच सकते हैं। अब देखिए क्या ये वस्तु आपकी आ गई और यहाँ पर आपका ये है, तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा? यहाँ से एक लाइन खींचा जाता है, आप जानते होंगे प्रतिबिंब से एकदम समांतर लाइन खींच देते हैं, जहाँ से प्रतिबिंब है और वक्रता केंद्र से समांतर लाइन दोनों को कहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा, लगभग लगभग यहाँ पर आपका प्रतिबिंब बन जाएगा, देख सकते हैं। इस तरीके से आपका प्रतिबिंब इधर साइड बन जाएगा, यहाँ पर, ठीक है, इधर इसमें किरण वापस हो जाती है। तो इस तरीके से आपका कुछ होता है, ठीक है, तो इस तरीके से आपका प्रतिबिंब बन जाता है। तो चलिए लिख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा अगला पॉइंट हो गया कि भाई P तथा F के बीच में अगर कहीं पर वस्तु यहाँ पर बना देते हैं, अब तो हमारा बना बताने का वो ख़त्म हो गया, ठीक है। यहाँ पर मान लीजिए हमारा ए, क्या है P, यहाँ पर हमारा हो गया F और यहाँ पर हमारा वक्रता केंद्र, इसके बीच में कहीं पर वस्तु मान लीजिए ये इतनी बड़ी हमारी यहाँ पर रखी हुई है, यहाँ पर, ठीक है, इसके बीच में हमारी ये वस्तु ए हो गई और ये बी हो गई। वस्तु का मतलब हम हो सकते हैं, पेन हो सकता है, इस तरीके से पेन रखा हुआ है दर्पण के सामने इस तरीके से। अब इसमें से किरणें जाएंगी इसमें तो क्या क्या टकराएंगी भाई, इसमें से किरण मान लीजिए यहाँ से गई, ठीक है, एक किरण इधर से गई और ये मुख्य फोकस से होकर आप जानते हैं गुजरती है किरण, लेकिन देखिए इसमें से नहीं गुजरेगी, बल्कि ये आभासी हमको लगेगा कि इधर से किरण आ रही है तो हम आभासी इसको बोल देते हैं, ये इधर से किरण, ये आभासी रहेगा इस तरीके से, और वक्रता केंद्र से होकर एक लाइन खींच देंगे इस तरीके से। आप जानते होंगे, मैंने आपको बताया, बार बार बता रहा हूँ, ये सॉरी यहाँ से खींचना चाहिए, चलिए ठीक है कोई बात नहीं, यहाँ से तो यहाँ से आपका प्रतिबिंब कहाँ पर बन गया, यहाँ पर बन गया, ठीक है। तो प्रतिबिंब की स्थिति कितनी दूरी पर हुई भाई, कि दर्पण से ए, क्या होगा, पास बनेगा, तो पहली बात है ना। अब क्या भाई कि दर्पण के पीछे बनेगा, दर्पण के पीछे बना। अब क्या होगा, इधर से अगर हम खींचना चाहें तो एक लाइन क्या खींचते हैं हम, इसके समांतर खींच देते हैं, कहाँ से गुजार कर, फोकस से, तो फोकस से गुजार देते हैं, तो इसके समांतर एक खींचेंगे और फोकस से गुजारेंगे लाइन इस तरीके से कुछ। अगर हम इसको इस तरीके से गुजारें, यहाँ से एक लाइन और इधर से गुजारें, तो भाई इसका पता ही नहीं चल रहा है कि भाई बड़ा बनेगा या छोटा बनेगा, तो बड़ा बनता है, एक्चुअली में वो बड़ा ही बनता है, ठीक है, प्रतिबिंब। तो ये देख लेना आप, इधर से अगर फोकस ले लें, यहाँ पर कहीं पर फोकस, तो यहाँ से आप एक लाइन अगर गुजार दे प्रतिबिंब से इधर इस तरीके से, तो ये आपका हो गया कटान बिंदु, तो प्रतिबिंब आपका बड़ा बन गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपका प्रतिबिंब बनता है, दर्पण के पीछे बनता है, बड़ा विवर्धित और आभासी और सीधा, आभासी रहेगा तो सीधा ही रहेगा, बस आपका ये हो गया। अगली वीडियो में हम बताएंगे भाई उत्तल दर्पण से आपका प्रतिबिंब कैसे बनता है, ठीक है। उत्तल दर्पण से मतलब है कि आपका उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब कैसे बनता है। उत्तल दर्पण का मतलब है इस तरीके से हम दर्पण बनाएंगे, इधर पॉलिश करेंगे, ठीक है, सॉरी इधर करेंगे, sorry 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 very sorry, इधर <laughs> चलिए आप इधर देख लेना, इस तरीके से आपका दर्पण रहेगा और इस तरीके से आपका इधर पूरा खींच देंगे और इधर दर्पण आपका इधर पॉलिश रहेगी। अगली वीडियो में बताएंगे आपको बहुत अच्छे से। I hope आप समझ गए होंगे। वीडियो को अगर आखिरी तक देखें तो बहुत बहुत धन्यवाद, और आप सीखे इतना सभी चीज़ें मैंने आपको एकदम भाषा में बताया, आसान भाषा में। अगली वीडियो मिलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार। तब तक के लिए हमारे चैनल से बने रहें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।